दोस्तों, आज के लेक्चर से पहले आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। आप सभी प्यारे देशवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं। तो दोस्तों, आज पूरे भारतवर्ष में प्यारा गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। तो इस अवसर पर जो पहला क्वेश्चन है वो जुड़ा हुआ है गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी से। क्वेश्चन ये होगा कि 26 जनवरी 2021 को भारतवर्ष अपना कौन सौवां यानी कि कौन सा गणतंत्र दिवस मना रहा है, और सही जवाब होगा इसका ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन बी। तो 2021 में भारत अपना बहत्तरवां रिपब्लिक डे यानी कि गणतंत्र दिवस मना रहा है। जो पहला गणतंत्र दिवस था वो 1950 में मनाया गया था। तत्कालीन राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और अब 2021 में हम अपना बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। दोस्तों, भारतीय संविधान के बनने में कुल दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे। आगे बढ़ते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दें कि 55 साल के बाद विदेशी मुख्य अतिथि इस बार कोई भी आमंत्रित नहीं है, और ऐसा 1966 के बाद पहली बार हो रहा है कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर कोई भी विदेशी मुख्य अतिथि नहीं निमंत्रित किया गया है। पहले तो यहाँ पर प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, उनको निमंत्रित किया गया था, लेकिन ब्रिटेन में जैसा कि आप जानते हैं कोविड नाइन्टीन का स्ट्रेन टू टू पॉइंट ज़ीरो नामक जो महामारी है वहाँ पर स्टार्ट हो गई, तो उन्होंने आने से मना कर दिया। इसके बाद फिर किसी भी गणमान्य व्यक्ति को, किसी भी विदेशी गणमान्य व्यक्ति को निमंत्रित नहीं किया गया है। तो 1966 के बाद ये पहला अवसर है जब गणतंत्र दिवस पर कोई भी विदेशी गणमान्य व्यक्ति निमंत्रित नहीं है, कोई नहीं आ रहा है। सिंपली आप इसे ऐसे समझिए। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। हाल ही में उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश का जो पहला स्थापना दिवस था ये मनाया गया था 2018 में। तो 2018 में पहली बार, 2019 में दूसरी बार, 2020 में तीसरी बार और 2021 में ये चौथी बार मनाया गया है। तो ये भी आपको याद हो गया होगा। 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी। अब यहाँ पर याद रखना कि 24 जनवरी को प्रतिवर्ष बालिका दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, तो दोनों दिन एक ही दिन पड़ते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाल ही में उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया गया? 24 जनवरी को, उसी दिन जिस दिन बालिका दिवस मनाया जाता है। तो उत्तर प्रदेश के बारे में बात करते हैं। उत्तर प्रदेश देश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला प्रदेश है, जिसको 1937 में United Province of Agra and Awadh यानी कि संयुक्त प्रांत आगरा व अवध नाम से बनाया गया था। 1950 में इसका नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में 18 मंडल हैं और कुल जनपदों की संख्या है 75 यानी कि 75। उत्तर प्रदेश दिवस 2021 की थीम क्या है? Self reliant Uttar Pradesh, women, youth, farmers, development of all, honour to all, सबका विकास सबका सम्मान। 2021 में उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस का जो चौथा संस्करण है वो आयोजित किया जा रहा है। और जैसा कि आप जानते हैं, यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ जी और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल जी। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार है, भारत का पहला गैस से एथेनॉल संयंत्र किस राज्य में स्थापित होगा? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से आप मान सकते हैं और इसका सही जवाब क्या होगा? उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर अन्य। सही जवाब इसका ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन सी महाराष्ट्र में स्थापित होगा गैस से एथेनॉल संयंत्र। तो दोस्तों आपको बता दें कि सेल केंद्र सरकार के सहयोग से भारत का पहला गैस से एथेनॉल प्लांट को महाराष्ट्र के चंद्रपुर गांव में स्थापित करने की योजना बना रहा है। कहां पर? चंद्रपुर में। अब बात करेंगे सेल के बारे में। सेल का फुल फॉर्म होता है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। ये क्या है? ये एक स्टील प्रोडक्शन कंपनी है जिसके सीईओ कौन है? सोमा मंडल हैं। 1 जनवरी 2021 से स्थापना हुई थी इसकी, 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में। हेडक्वार्टर मिलेगा आपको नई दिल्ली में। तो सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं एग्जाम के लिए, आपको पता होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स, शिपिंग और वाटरवेज में हाल ही में चिंतन बैठक का आयोजन किया है। यह बैठक किस राज्य में की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चिंतन बैठक का आयोजन अभी हाल ही में हुआ। यह बैठक कहां पर की गई थी? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन, ऑप्शन ए। इसका आयोजन कहां पर हुआ? गुजरात में हुआ। ठीक है, तो दोस्तों 3 दिन चला था यह आयोजन, 21 को आयोजित हुआ था ये और 23 तक चला। और चिंतन बैठक की अध्यक्षता की थी केंद्रीय जहाजरानी राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री मनसुख मंडाविया ने। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि हमारे जो केंद्रीय जहाजरानी राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार, वो हैं श्री मनसुख मंडाविया। और ये जो, अ, चिंतन बैठक थी वो 2030 तक जो हमारा मैरीटाइम विजन है उस पर जो है फोकस थी कि 2030 तक हमारा जो समुद्री व्यापार है वो किस प्रकार से प्रभावित होगा और उसको किस प्रकार से इम्प्रूव किया जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जेल टूरिज्म की शुरुआत करने की घोषणा की है? जेल टूरिज्म, तो दोस्तों ये शुरुआत की जा रही है कहां पर? सही जवाब इसका option, option, option C Maharashtra में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं यरवदा जेल काफ़ी मशहूर जेल है जहां पर महात्मा गांधी और कई, अ, गणमान्य जो व्यक्ति थे स्वतंत्रता संग्राम के दौरान वहां पर कैद हुए थे। तो ये जेल देखने के लिए, यानी जो एक एजुकेशनल टूर होता है, तो एजुकेशनल टूर के तहत जो विद्यालय चाहेंगे या फिर छात्र चाहेंगे तो वो इन जेलों में जा सकेंगे, देख सकेंगे। तो ये जो योजना बनाई गई है ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा बनाई गई है। कुछ ऐसी मिलती जुलती योजना दिल्ली में भी शुरू होने वाली है तिहाड़ जेल के लिए। ठीक है, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार जेल टूरिज्म की शुरुआत 26 जनवरी से करेगी। स्वतंत्रता की लड़ाई के दौरान इन्हीं जेलों में कई क्रांतिकारी और वीर सेनानी जेलों में रहे थे, जिसमें महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, सरदार पटेल आदि का नाम प्रमुख रूप से आता है। यरवदा जेल पहले चरण में जेल टूरिज्म के लिए उपलब्ध होगा। इसमें छात्र, स्कूल प्रबंधन, यानी कि जो भी एजुकेशनल पर्पज से यहाँ पर टूर करने लोग आएंगे वो लोग यहाँ पर आ सकते हैं और इन इमारतों को अंदर से जाकर देख सकते हैं।
और ये क्वेश्चन तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल इसे रटना होगा, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 के लिए किसे चुना गया है, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता दूं कि 2020 में व्यक्तिगत तौर पर यह पुरस्कार मिला था। कब? 2020 की बात कर रहा हूं, उसको याद कर लो। 2020 में व्यक्तिगत तौर पर यह पुरस्कार मिला था किसको? कुमार मुन्नन सिंह को 2020 में व्यक्तिगत। और आपदा शमन और प्रबंधन केंद्र उत्तराखंड को दिया गया था संस्था श्रेणी में 2020 में। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। 2021 में व्यक्तिगत के लिए दिया गया है ये पुरस्कार राजेंद्र कुमार भंडारी को, तो ये भी आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका जो है बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर। तो आपदाओं पर वैज्ञानिक अध्ययन की शुरुआत करने वाले राजेंद्र कुमार भंडारी को आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उनके काम के लिए 2021 के सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए चुना गया है। गृह मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि भंडारी को पुरस्कार की व्यक्तिगत श्रेणी में चुना गया है, जबकि सतत पर्यावरण और पारिस्थितिकी विकास सोसाइटी यानी कि सीड्स को इस वर्ष की संस्थागत श्रेणी में पुरस्कार के लिए चुना गया है। एक बात याद रखना कि ये जो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार होता है ये प्रतिवर्ष 23 जनवरी को दिया जाता है, पराक्रम दिवस के अवसर पर, ठीक है। पराक्रम दिवस की शुरुआत हुई है 2021 से। अब ये जो सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन होगा वो पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा 2021 से ऑनवर्ड्स प्रत्येक साल। और ये जो पुरस्कार होता है आपदा प्रबंधन पुरस्कार, इस पुरस्कार को दो कैटेगरी में दिया जाता है, एक तो प्राइवेट होता है, दूसरा जो होता है इंस्टीट्यूशनल होता है। तो प्राइवेट में दिया गया है किसको? राजेंद्र कुमार भंडारी को, और इंस्टीट्यूशनल में यानी कि संस्थागत में दिया गया है ये सीड्स को 2021 में। और 2020 के बारे में मैं आपको बता चुका हूं पहले ही। तो यह पुरस्कार हर साल 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर घोषित किया जाता है। और संस्थागत श्रेणी में मिलने वाले पुरस्कार में इक्यावन लाख रुपए नकद और प्रमाण पत्र और व्यक्तिगत श्रेणी में 5 लाख रुपए नकद और एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। तो दोनों चीजें आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो एक किताब आई है नॉट मेनी बट वन, ये किसकी कविताओं का अंग्रेजी अनुवाद है, ठीक है। तो ये जो किताब है एक्चुअली में ये श्री नारायण गुरु की किताब है, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करके इसको पब्लिश किया है किसने, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जी के शशिधरन जी ने इसको जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। और अभी हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति ने प्रोफेसर जी के शशिधरन द्वारा नारायण गुरु की कविताओं का अंग्रेजी अनुवाद नॉट मेनी बट वन पुस्तक को लॉन्च किया। दोस्तों आप जो ऐसी बुक्स होती है ना उसको पढ़ा करो, मोटिवेशनल बुक भी पढ़ा करो, इससे आपको जीवन में बहुत कुछ अद्भुत करने की क्षमता आएगी आपके अंदर, मतलब, और आप बहुत कुछ ऐसा कर पाओगे जो आप करना चाहते हो लेकिन कर नहीं पाते हो। मार्गदर्शक होती हैं ऐसी किताबें। तो बात करते हैं नारायण नारायण गुरु के बारे में। नारायण गुरु कौन थे? तो दोस्तों इनका जन्म हुआ था 1855 में और ये 1928 तक जीवित रहे। ये एक दार्शनिक थे, आध्यात्मिक नेता थे, समाज सुधारक थे, बहुत अधिक चर्चा में नहीं रहे थे। इनके बारे में एक किसान ने लोगों को बताया था। नारायण गुरु का जो जन्म हुआ था वो दक्षिण केरल के एक साधारण परिवार में 26 अगस्त अठारह सौ चौवन में हुआ था, ठीक है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर एक प्रजाति खोजी गई है, किसकी? ये जो प्रजाति है ओसेरा जोशी, हाल ही में किसकी खोजी गई नई प्रजाति है? तो दोस्तों ये जो है ये चींटी की प्रजाति है, ठीक है। तो यहाँ पर जो विकल्प है वो थोड़ा सा मिस हो गया है। तो चींटी की प्रजाति ये ओसेरा जोशी, हाल ही में चींटी की एक प्रजाति है खोजी गई है। एक्चुअली में इस नाम से दो प्रजातियां खोजी गई हैं और दोनों प्रजातियों के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं। द हिंदू की ये खबर है कि two new species of rare ant genus have been discovered in Kerala and Tamil Nadu. तो ये वाली जो पाई गई है जिसका नाम जोशी से जुड़ा हुआ है, ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये केरल के पेरियार टाइगर रिजर्व में पाई गई है। इसे खोजने वाले अमिताभ जोशी के नाम पर इसका नाम ओसेरा जोशी रखा गया है, ओसेरा जोशी। तो इसमें ओसेरा जोशी ये वाली है, ठीक है। और जो दूसरा वाला है उसको क्या नाम दिया गया है, तो आप देख सकते हैं one of the two species founded in the Periyar tiger reserve Kerala has been named Osera Joshi, और ये सम्मान में अमिताभ जोशी के नाम पर इसका नाम रख दिया गया है। और जो दूसरी वाली है उसका नाम रखा गया है ओसरिया डेकामेरा, ठीक है। तो ये कहाँ पर पाई गई है? तमिलनाडु में पाई गई है। तो दोनों आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, अवलोकन नामक सॉफ्टवेयर किस राज्य ने लॉन्च किया है? अवलोकन नामक सॉफ्टवेयर ये किसने लॉन्च किया है, ये क्वेश्चन यहाँ पर, और सही आंसर होगा इसका ऑप्शन, जी हाँ ऑप्शन डी यानी कि कर्नाटक। कर्नाटक के सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा। और ये जो अवलोकन नामक सॉफ्टवेयर है यह एक पारदर्शी ई गवर्नेंस उपकरण है जो विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र को विभिन्न सरकारी कार्यक्रमों के लिए सरकारी अनुदान और आवंटन प्रदान करेगा। यानी कि इसके द्वारा जो भी आवंटन किया जाता है धन, उस पर नजर रखी जा सकेगी, उसको उसका अवलोकन किया जा सकेगा। इससे सरकार को विभाग द्वारा किए गए खर्च के आधार पर धन जारी करने का निर्णय लेने में मदद मिलेगी कि पहली बार कितना धन दिया गया, कितना खर्च हुआ, तो जो पता चल जाएगा तो उस अनुपात में धन दिया जाएगा। यह सॉफ्टवेयर सतत विकास लक्ष्यों और केंद्र प्रायोजित योजना पर एक केंद्रित दृष्टिकोण प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, परमाणु हथियारों पर निषेध पर संधि कब से लागू हुई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये कब से लागू हुआ था परमाणु हथियारों पर निषेध पर संधि? तो ये लागू हुआ था 22 जनवरी को। सही जवाब है ऑप्शन सी, ठीक है। तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की नाभिकीय अस्त्र निषेध संधि यानी कि टीपीएनडब्ल्यू ये शुक्रवार 22 जनवरी से लागू हो गई है। संधि का उद्देश्य परमाणु अस्त्रों के विकास, उत्पादन, परीक्षण, आधिपत्य और प्रयोग पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाना है। 2017 में दुनिया के दो तिहाई देशों ने इसके पक्ष में मतदान किया था, लेकिन परमाणु शक्तियों के रूप में जाने जाने वाले सभी देश और उनका संरक्षण पाने वाले कई देश संधि का हिस्सा नहीं बने हैं। शुरू में कुल 122 देशों ने इसमें इसको जो समर्थन दिया था, लेकिन उनमें से सिर्फ इक्यावन देशों ने उसके आधार पर राष्ट्रीय कानून पास किए हैं। इनमें से अधिकतर विकासशील देश हैं। विश्व में परमाणु हथियारों वाले कुल कितने देश हैं? नौ देश हैं। ये भी आपको याद रखना होगा, काफी इंपॉर्टेंट है कि विश्व में परमाणु हथियारों वाले कुल देशों की संख्या है नौ।
इसमें अमेरिका और रूस के पास सबसे अधिक 90% हथियार यही दो देश रखते हैं। बाकी देशों में चीन, फ्रांस, ब्रिटेन, भारत, पाकिस्तान, इजराइल और उत्तर कोरिया शामिल हैं। इनमें से अधिकतर देशों का कहना यह है कि उनके अस्त्रों का उद्देश्य सिर्फ बचाव है और वो इसके पहले की परमाणु प्रसार संधि के प्रति प्रतिबद्ध हैं, यानी कि वो यही कह रहे हैं कि हम अपने बचाव के लिए रखे हैं, शांति के हथियार हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का ये कथन था, मुझे बहुत ही अच्छा लगा था। उन्होंने कहा था कि अगर शांति से जीना चाहते हो तो शक्तिशाली बनो, कमजोरों को हर कोई छेड़ता है। हाल ही में किस संस्था ने ऑपरेशन सर्द हवा की शुरुआत की है? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन सी, यानी कि सीमा सुरक्षा बल के द्वारा हाल ही में ऑपरेशन सर्द हवा की शुरुआत हुई है। राजस्थान की पश्चिमी सीमा में सीमा सुरक्षा बल ने सर्द हवा ऑपरेशन शुरू किया है। ऑपरेशन का उद्देश्य उस क्षेत्र में कोहरे के कारण घुसपैठ की घटनाओं की जांच करना है। वहां पर जवान सीमा के पास पुलिस स्टेशन क्षेत्रों में उन्नत हथियारों के साथ गश्त करेंगे। यह क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। मीरकट रेडियो टेलीस्कोप कहां पर स्थित है? मीरकट रेडियो टेलीस्कोप ये कहां पर स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन, ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका का जो उत्तरी केप है वहां पर मिलेगा आपको मीरकट रेडियो टेलीस्कोप। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। आपको बता दें कि हाल ही में मीरकट ने मिगटी सर्वेक्षण के तहत दो बिका, दो विशाल रेडियो आकाशगंगाओं की खोज भी की है। अब ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा है। W A S P one zero seven B ये क्या है? वास्प वन जीरो सेवन बी ये क्या है? तो दोस्तों ये क्या है? ये एक एक्सोप्लैनेट है, ठीक है, एक्सोप्लैनेट, और इसकी खोज की गई थी 2017 में। जो अलग अलग कॉन्स्टेलेशन होता है, लाइक एच कॉन्स्टेलेशन वर्गो में ये आपको मिलेगा, जो पृथ्वी से लगभग 200 प्रकाश वर्ष दूर है, और इस खोज की घोषणा की गई थी 2017 में। इसका नेतृत्व डी आर एंडरसन ने और वास्प साउथ के माध्यम से सहयोगियों की एक टीम ने किया था। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में कि वास्प वन जीरो सेवन बी क्या है। तो ये एक एक्सोप्लैनेट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अब बारी आ गई है कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में तस्करी और फर्जी व्यापार के खिलाफ आंदोलन, जिसका नाम दिया गया है यहाँ पर M A S C R A D E masquerade 2021 के सातवें संस्करण का उद्घाटन किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने सातवें तस्करी और जाली व्यापार के खिलाफ अभियान यानी कि मास्करेड 2021 का गुरुवार को उद्घाटन किया। इसका आयोजन फिक्की ने किया था। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि सातवां मास्करेड नवाचार नीति समाधानों पर विचार और चर्चा करेगा, जिनसे नकली, तस्करी वाले और अवैध उप-, जो उत्पाद हैं उनकी वृद्धि में कमी आएगी।
डॉक्टर हर्षवर्धन ने यह भी कहा कि मास्करेड का उद्देश्य विशेष रूप से जाली व्यापार और तस्करी के लेन देन की चुनौतियों में कमी लाने के लिए नई और व्यावहारिक रणनीतियों पर चर्चा करना है। इनमें से प्रमुख रूप से जागरूकता विकसित करने पर फोकस किया जाना चाहिए। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। एक्चुअली बस आप इतना याद रखना कि ये जो मास्करेड 2021 है, ये 2021 में इसका सातवां संस्करण जो है शुरू किया गया है और इसका जो उद्देश्य होता है वो होता है जो तस्करी होती है और जो जाली व्यापार होता है उस पर नकेल लगाना। तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला ये कहाँ पर आयोजित होता है, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो दोस्तों याद रखना कि तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला इसका आयोजन अभी हाल ही में ओडिशा में किया जा रहा है। जो तोसाली शिल्प मेला है ये पूर्वी भारत का लोकप्रिय हथकरघा और हस्तशिल्प मेला है। तो तोसाली कहाँ संबंधित है? ओडिशा से। नरेंद्र चंचल जिन्होंने बहुत सारे भक्ति गीत गाए थे, चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया है, तो ऐसे गीतों के गायक रहे ये और इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो दोस्तों अब बारी है क्विज नंबर 25 की, इसको हम करेंगे आंसर। क्वेश्चन ये पूछा गया था कि गुजरात चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में शामिल था, यह प्रमाणित होता है कैसे? तो सही जवाब था इसका ऑप्शन बी। नियर अबाउट सभी लोगों के जो आंसर थे बहुत ही अच्छे आंसर थे, सभी लोगों ने बहुत ही अच्छा लिखा। यहाँ पर मैं कोट कर रहा हूँ सिर्फ एक उत्तर को और ये उत्तर है उमा कुमारी का, क्योंकि नए लोगों को भी मौका मिलना चाहिए ना, इसीलिए। तो रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से यह जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने गुजरात के सौराष्ट्र प्रांत में सुदर्शन झील का निर्माण कराया था। उनका जो शासनकाल था वो 322 से लेकर दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व था। कर्नाटक की चंद्रगिरी, चंद्रगिरी की पहाड़ियों पर संलेखना पद्धति के द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने प्राण त्यागे थे और ये जो संलेखना होता है यह पद्धति एक जैन पद्धति होती है। अब बारी है क्विज नंबर 26 की, आप लोगों को बहुत डिटेल में आंसर देना है। क्वेश्चन ये है कि एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया था? एक वर्ष में स्वराज, ये नारा गांधी जी ने कब दिया था? दांडी यात्रा के समय या असहयोग आंदोलन के समय या सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय या गोल मेज सम्मेलन के समय? तो इसका उत्तर आपको लिख के बताना है और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर भी आपको करना है। सही आंसर मिलेगा आपको क्विज नंबर 27 में। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।